परवा मत करो, never mind, never mind मुझे जाने दो, let me go मेरी बात सुनो, listen to me यहाँ पर देखिए हम listen word यूज कर रहे हैं इसे pronounce कुछ लोग listen करते हैं लेकिन यहाँ पर ती है जो वो silent होता है तो हम इसे listen परनाउंस करते हैं listen to me आप कहां से हो where are you from यहनि कि अगर आप किसी से पूछ रहे हो कि आप कहां से बिलोंग करते हो किस प्लेस से बिलोंग करते हो देन आप बोलोगे where are you from कभी आना drop in sometime drop in sometime क्या मैं अब जाओं shall I go now बहुत बहुत समय बाद नजर आए long time no see यहनि कि अगर आप किसी से बात कर रहे हो और उसे यह कहना चाहते हो कि मैंने आपको बहुत टाइम बाद देखा यह आप बहुत टाइम बाद नजर आए तब आप बोलोगे long time no see जुबान संभाल कर बात करो mind your words mind your words अपने काम से मतलब रखो mind your own business mind your own business अब तक आप कहां थे? where were you all this while? where were you all this while? मुझे नाचना नहीं आता I do not know how to dance I don't know how to dance इस sentence को आप और भी कई जगों पे यूज कर सकते हैं मुझे पड़ना नहीं आता मुझे लिखना नहीं आता या कुछ भी दन आप बोलोगे I don't know how to read how to write